नमस्कार, good morning and welcome back to another video. इस वीडियो में हम HP GK के महत्वपूर्ण क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो एचपी एलाइड सर्विसेज के एग्जामिनेशन में पूछे गए थे और आपके आने वाले सभी एग्जामिनेशन की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, फिर चाहे आपका कोई टीचिंग एग्जाम है या कोई एनी अदर एग्जामिनेशन। ओके, तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस जानवर के संरक्षण के लिए पिन घाटी को राष्ट्रीय वन्य जीव संरक्षण पार्क घोषित किया है? तो इसमें बर्फानी तेंदुए के, के संरक्षण के लिए पिन घाटी को राष्ट्रीय वन्य जीव संरक्षण पार्क घोषित किया है। पिन घाटी लाहौल स्पीति में है, लाहौल स्पीति में। और पिन घाटी को नेशनल पार्क का दर्जा मिला था नाइन्थ जनवरी 1987 को, उन्नीस सौ सतासी को इसे राष्ट्रीय पार्क घोषित किया गया था। इसमें स्नो लेपर्ड को संरक्षित रखा गया है, ओके, का संरक्षण इसमें मिला है स्नो लेपर्ड को। हिमाचल प्रदेश में टोटल पाँच नेशनल पार्क हैं, जिसमें से एक लाहौल स्पीति में है, एक सिरमौर में है और तीन जो है डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाइसराय लॉज बनाने का विचार लॉर्ड लिटन का था, पर इसमें वास करने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? देखिए, वाइस वाइसराय लॉज बनाने का आइडिया जो था वो लॉर्ड लिटन का था, लेकिन इसमें जब ये तैयार होके पूरा कंप्लीट हुआ तो इसमें रहने वाले जो फर्स्ट पर्सन थे वो थे लॉर्ड डफरिन। लॉर्ड डफरिन नाम को आप नाम आपको याद होगा क्योंकि लॉर्ड डफरिन के टाइम में ही इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना भी हुई थी अठारह सौ पचासी में। अठारह सौ पचासी में ये भारत के वॉइसराय थे। ये जो वॉइसरीगल लॉज है या वॉइसराय लॉज है ये अठारह सौ अट्ठासी में बनकर तैयार हुआ और ये शिमला के ऑब्जर्वेटरी हिल पे है, ओके, ऑब्जर्वेटरी हिल पे। उसके बाद आज़ादी के बाद इसे राष्ट्रपति भवन के रूप में तब्दील कर दिया गई कर दिया गया था। राष्ट्रपति भवन उन्नीस सौ सैंतालीस में इसे राष्ट्रपति निवास बना दिया गया था वाइसराय लॉज को। लेकिन उन्नीस सौ पैंसठ में इसे Indian Institute of Advance Study में बदल दिया गया, ओके, इसे एजुकेशनल इंस्टीट्यूट बना दिया गया, Indian Institute of Advance Studies उन्नीस सौ पैंसठ में ये चेंज कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से हिमाचल प्रदेश के प्रथम एवं केवल टैगोर सम्मान से सम्मानित व्यक्ति हैं। एक तो प्रथम और केवल केवल एक ही हैं जिनको हिमाचल प्रदेश में टैगोर सम्मान से सम्मानित किया गया है और फर्स्ट भी वही हैं, वे कौन हैं? तो ये हैं गंभीरी देवी। गंभीरी देवी को टैगोर सम्मान से सम्मानित किया गया था और गंभीरी देवी एक सिंगर थी जिनका अब डेथ हो चुकी है। ये एक सिंगर थे, फोक सिंगर, और ये डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर से संबंध रखते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंद्रह हज़ार दो सौ छप्पन फुट की ऊंचाई पर स्थित हिमाचल प्रदेश के किस गांव में प्रदेश का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र स्थापित किया गया है? सबसे ऊंचा मतदान केंद्र पंद्रह हज़ार दो सौ छप्पन फीट की हाइट पे, इसको याद रखें, पंद्रह हज़ार दो सौ छप्पन फीट की हाइट पे है। ये कहाँ पे स्थित है? ये लाहौल स्पीति के टाशीगंग में है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए करेक्ट होगा, टाशीगंग।
ओके, पंद्रह हज़ार दो सौ छप्पन की हाइट पे। ऑप्शन में आपके पास यहाँ पे लोसर दिया गया है। लोसर है, लोसर जो है लास्ट विलेज है, last village of last village of Lahaul Spiti. Losar ये जो है लाहौल स्पीति का अंतिम गांव है लोसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे लिस्ट वन से लिस्ट टू में मैच करना है। एक साइड हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट दिए गए हैं और दूसरी साइड जो है रिवर दी गई है। रिवर्स कौन सा हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट किस रिवर पे है आपको मिलान करना है। पहला है रोंगटोंग हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट। तो रोंगटोंग हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो है ये लाहौल स्पीति में है। इसकी क्षमता जो है टू मेगावाट की है और ये तो ये स्पीति रिवर की एक ट्रिब्यूटरी है रोंगटोंग नाला, उस पर बना है। तो यहाँ पे डायरेक्ट सतलुज दिया गया है क्योंकि सतलुज स्पीति रिवी स्पीति रिवर जो है ये ट्रिब्यूटरी है सतलुज की, तो इसका ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी ही करेक्ट होगा, सतलुज। सेकंड ऑप्शन है Baner hydro electric project. Baner hydro electric project की बात करें तो ये ये ब्यास नदी के ऊपर बना हुआ है, डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में, डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में है ये बनेर हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट। इसकी कैपेसिटी की बात करें तो ये ट्वेल्व मेगावाट का है। बनेर खड्ड पे ही इसका जो है पानी से ही चलता है, जो बनेर खड्ड ब्यास की ट्रिब्यूटरी है। नेक्स्ट है Giri hydro electric project. Giri hydro electric project Sirmaur के यमुना नदी पर बना है। खास बात यह है कि गिरी हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो है ये डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में है और ये हिमाचल प्रदेश द्वारा बनाया गया पहला फर्स्ट हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है। ओके, फर्स्ट हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है हिमाचल प्रदेश द्वारा निर्मित। कैपेसिटी की बात करें इसकी तो ये साठ मेगावाट का है, सिक्सटी मेगावाट। उन्नीस सौ चौंसठ में इसका काम शुरू हुआ था और उन्नीस सौ छियासठ में ये कंप्लीट हो चुका था। ये गिरी नदी पे बना है और गिरी नदी यमुना की ट्रिब्यूटरी है, सहायक नदी है, इसलिए यहाँ पे डायरेक्ट यमुना ही दिया है, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा इसका, यमुना। लास्ट बचता है Chamera hydro electric project. Chamera hydro electric project जो है रावी नदी पे बना है। चमेरा के तीन पार्ट हैं और ये जो है रावी नदी आपको पता है मुख्यतः डिस्ट्रिक्ट चंबा में बहती है और जो है चमेरा जल विद्युत परियोजना या चमेरा हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट भी चंबा डिस्ट्रिक्ट में ही है। इसकी तीन शाखा हैं, चमेरा वन, चमेरा टू और चमेरा थ्री। जो चमेरा वन है, चमेरा चमेरा वन पाँच सौ चालीस मेगावाट की है और चमेरा टू जो है ये तीन सौ मेगावाट की है। Chamera one पाँच सौ चालीस मेगावाट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in fifteenth April 1948 which of the following princely states are merged into Himachal Pradesh without alteration of their boundaries. पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को निम्न में से कौन सी रियासतें उनकी सीमा में बिना किसी बदलाव किए हिमाचल प्रदेश में विलय कर दिया गया था, यानी हिमाचल प्रदेश में उन रियासतों को डायरेक्टली मिला दिया गया था। तो वो एक तो सिरमौर रियासत थी जिसको एज it is ही हिमाचल प्रदेश में मिला दिया गया था, और एक डिस्ट्रिक्ट जो है चंबा रियासत थी, इसको भी पूरा के पूरा हिमाचल प्रदेश के एक ज़िले के तौर पे ऐड कर दिया गया था, सिरमौर और चंबा। अब ऑप्शन में मंडी और महासू दिया गया है। देखिए महासू तो पूरा इसमें काफ़ी छोटी छोटी रियासतें मिलाकर आई थी तो महासू बना था, लेकिन मंडी और सुकेत को दोनों को मिला के एक जो है मंडी डिस्ट्रिक्ट बनाई गई थी। हिमाचल प्रदेश का गठन 15 अप्रैल 1948 को हुआ था। उस समय हिमाचल प्रदेश की रियासतों को मिलाकर चार जिलों का निर्माण हुआ था। एक तो सिरमौर हो गया, दूसरा चंबा हो गया, थर्ड महासू हो गया और फोर्थ फोर्थ जो है मंडी और सुकेत को मिलाकर मंडी डिस्ट्रिक्ट बनी। ओके, मंडी और सुकेत को मिला के एक, दूसरा महासू, थर्ड सिरमौर और फोर्थ चंबा, ये चार जो है डिस्ट्रिक्ट बनी थी पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following river is fed by Himachal Pradesh largest glacier Bada Shigri? Himachal Pradesh का सबसे बड़ा हिमनद जो है बड़ा शिगड़ी निम्न में से किस नदी को पोषित करता है, किस नदी को पानी देता है? ये ये जो बड़ा शिगड़ी ग्लेशियर है ये चिनाब नदी को पानी देता है। ओके, ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी करेक्ट होगा, चिनाब रिवर। चिनाब नदी जो है चंद्रा और भागा से मिलकर बनती है। जो बड़ा शिगड़ी ग्लेशियर है ये मेनली चंद्रा नदी को पानी देता है वैसे तो। ओके, और ये हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा ग्लेशियर है। इसकी लंबाई 25 किलोमीटर है और ब्रेड्थ जो है चौड़ाई इसकी 3 किलोमीटर है अप्रॉक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the ruler of Brahmapur during the later seventh century AD when the Kashmiri style of art entered in Himachal Pradesh? सातवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में जब कश्मीरी कला का प्रवेश भरमौर या हिमाचल प्रदेश में हुआ तब भरमौर के शासक कौन थे? यानी यहाँ पे इन्होंने मेंशन भी कर दिया है seventh century after Domini of AD. तो उस समय भरमौर के शासक थे Meru Varman. Option number B correct होगा, मेरू वर्मन। भरमौर का पुराना नाम था ब्रह्मपुर। ओके, ब्रह्मपुर यहाँ का पुराना नाम था। ऑप्शन में आदित्य वर्मन है। आदित्य वर्मन की खास बात यह है जो वर्मन उपनाम है चंबा के राजाओं का, ये वर्मन सबसे पहले उपनाम लगाया था आदित्य आदित्य ने। आदित्य वर्मन वर्मन उपनाम लगाने वाले पहले राजा थे, इन्होंने शुरुआत की थी वर्मन की। ओके, तो ये यहाँ से क्वेश्चन बनता है। साहिल वर्मन ने चंबा सिटी की स्थापना की थी। ओके, चंबा सिटी की, चंबा शहर की स्थापना की थी और चंबा को ही अपनी राजधानी बनाया था। लक्ष्मी वर्मन 800 ईस्वी के आसपास इनके कार्यकाल में क्या हुआ था, इनके समय में जब ये राजा थे उस समय चंबा में हैजा फैला था, हैजा बीमारी फैली थी और तिब्बतियों ने भी चंबा पे आक्रमण किया था। लास्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के सबसे पुराने ऑब्लिक पहले निवासी कौन थे? तो सबसे पुराने निवासी थे दास निषाद और दस्यु। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट होगा। लास्ट क्वेश्चन मैं पूछूंगा आपसे, राज सिंहासन को ब्रह्मपुरा यानी भरमौर, जिसका पुराना नाम है ब्रह्मपुरा है, से नई राजधानी चंबा को किस राजा ने स्थानांतरित की थी? आपके ऑप्शन है आदित्य वर्मन, ललित वर्मन, साहिल वर्मन या पृथ्वी वर्मन। कौन सा ऑप्शन होगा करेक्ट? कमेंट सेक्शन में लिखें। Okay, and that's it for today. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। Thank you so much, have a nice day, God bless you all.